आज मैं सदन को एक कहानी सुनाना चाहता हूं कहानी का शीर्शक है चोथी पास राजा मेरी कहानी में रानी नहीं है ये एक महान देश की कहानी है एक बहुत महान देश था आज मैं सदन को एक कहानी सुनाना चाहता हूं कहानी का शीर्शक है चौथी पास राजा आपने बच्च्पन में राजा रानी की बहुत कहानिया सुनी होंगे मेरी कहानी में रानी नहीं है बस राजा है ये कैसे राजा की कहानी है ध्यक्षव महदया जो अनपर था चौथी पास था बेहद अहंकारी था बहुत अहंकार था बहुत ज़्यादा और पैसे की इतनी हवस थी इतना भरष्टाचारी था इतना भरष्टाचारी राजा था यह एक महान देश की कहानी है एक बहुत महान देश था कई हजार साल पुराना देश उस देश में एक गाउं में एक बहुत गरीब परिवार में एक बच्चे का जनम हुआ जब बच्चे का जनम हुआ तो जोच्ची ने कहा गाउं में जोच्ची होते हैं आते हैं वो पत्री बनाते हैं जोच्ची ने कहा माई तेरा लड़का बड़ा होके बहुत बड़ा सम्राट बनेगा माई को यकीन नहीं हुआ मेरा इतने गरीब हूँ मैं कहां से मेरा बेटा समराट बनेगा तो उसने का नहीं तेरे बेटे के ग्रह बताते हैं तेरा बेटा बहुत बड़ा समराट बनेगा बेटा धीरी धीरे बढ़ा हुने लगा स्कूल गाओं का ही स्कूल था स्कूल जाता था उसका पढ़ने वढ़ने में मन नहीं लगता था तो चौथी के बाद उसने किसी तरह से चौथी करी चौथी के बाद उसने स्कूल छोड़ दिया गाओं के पास एक रेलवे स्टेशन था तो घर का खर्चा चलाने के लिए वो लड़का वहाँ स्टेशन पे चाहे बीचता था लड़के को भाशन देने का बड़ा शौक था सारे गाओं के लड़कों को इकठा कर लेता आसपास के गाओं के भी इकठा कर लेता सामने वो खाट डाल लेता उस पे चड़ जाता और भाशन देता दीरे दीरे आसपास के गाओं के लड़के भी कठे हो गए जिसमें जिसमें जीजमें भाशन देता एक बार शुरूब हो जा तो बंदी नहीं होता अब जोच्छी ने कहा था लड़का बड़ा हुआ बड़ा होके एक दिन उस महान देश का वो राजा बन गिया पूरे देश में उसका नाम हो गया चौथी पास राजा लोग उसको चौथी पास राजा कहते थे उसे आता जा तो कुछ था नी पड़ा लिखा था नी अफसर आते हैं कुछ-कुछ अंगरेजी में चपर-चपर करते हैं उसको समझ नहीं आता अफसर जो मर्जी उससे साइन करा के लिए जाते हैं अब वो कुछ पूछे अफसरों से तो उसे भी शरम आती थी कि मैं पूछूँगा तो उनको लगेगा अनपड़ आदमी है पता चल जाएगा तो उसके भी दिल में ये रहता था यार मैं पूछूँ ना पूछूँ पता नहीं किस किस चीज पे उसने चौथी पास राजा ने साइंग कर दिये फिर धीरे राजा को ये बुरा लगने लगा यार ये मिर को चौथी पास चौथी पास कहते हैं तो उसने एक फरजी डिगरी बन वा ली कहीं से फरजी डिगरी बना के लिए आया में की गुला में में तो लोगों को लगा यार यह यह तो ठीक नहीं है यह तो फर्जी डिग्रियम बना के लिए आया हमार हराजा तो लोगों ने आर्टियाई डाली जो आर्टियाई डालता उसके 25 जार उपर जुरमाना आपके नेता की बात नहीं कर रहा आप लोग भी हस आप लोग भी हस सकते हो कुछ लोग गई राए चौथी पास राजा के पास बोले जी एक बड़ा धासू आइडिया लेके आया है बोले बताओ बोले जी नोट बंदी कर दो रश्टाचार खतम हो जाएगा देश से तो उसने कुछ पूछा उसे कुछ समझ नहीं आया राजा को क्या कह रहे हैं क्या नहीं पर उसे लगा यार कुछ दासू आइडिया होगा उसने एक दिन रात को आठ वजे टीवी चैनल पे जाके नोट बंदी कर दी वहला सारे नोट बंद पूरे देश में हाहा कार मच गया तडप गए लोग धंदे बंद हो गए दुकाने बंद हो गई लोग बेरोजगार हो गए बुरा हाल हो गया पूरे देश लंबी लंबी लाईने लग गई पूरे देश के अंदर लोगों ने जाके उसको गाहजी नोट बंदी कर दो आतंकवाद खतम हो जाएगा ना आतंकवाद खतम हुआ ना भज्टाचार खतम हुआ देश बरबाद हो गया वो महान देश जिसका वो राजा बनाता वो देश दस साल पंद्रा साल बीस साल पीछे चला गया उस नोट बंदी से उस चौथी पास राजा की वज़े से एक दिन कुछ लोग गए इस राजा के पास बोले जी खेती खूब बड़ी हो जाएगी ये किसानों के कानून पास कर दो अब उसको कुछ हकल नहीं थी राजा को अनपड राजा था उसने साइन कर दिये तीन काले कानून पास हो गए किसानों के पूरे देश के किसान सड़कों पे जगे जगे मोर्चे साड़े साथ सो किसानों की मौत हो गए एक साल के अंदर अंत पंत में राजा को वो कानून वापस लेने पड़े इससे पहले एक और राजा आया था मुहम्मद बीन तुगलक वो भी ऐसी करता था कभी उसने देश की राज़ानी बतल दी कभी बोला मैं चमड़े के सिक्के बनाऊंगा उसी तरह से ये था अनपड़ राजा कुछ भी कुछ भी कर देता था अब राजा को एक दिन लगाया और मैं तो राजा बन गया पता नहीं कितने दिन रोंगा तो उसकी गरीबी में जो जीवन उसने जीया था उसे लगाया और पैसे तो कमाने चाहिए पैसे कैसे कमाऊंगा तो जनता आप में छवी खराब होगी तो उसने अपने एक दोस्त को बुलाया और उस दोस्त को बोला कि ऐसा करते हैं कि मैं तो राजा हूँ सारे सरकारी ठेके तिरको दिलाऊंगा सारी कमपनिया तिरको दिलाऊंगा सरकारी पैसा तेरे को दिलाओंगा नाम तेरा पैसा मेरा तेरे को पूरे उस पे दस परसेंट कमिशन तेरे को मिलेगा सारा पैसा मेरा दोस्त मान गया दोस्त को क्या दा फ्री में पैसा मिल रहा दोस्त मान गया उसके बाद दोनों ने मिलके जो देश को लूटा, जो देश को लूटा, इतनी महंगाई हो गई, इतनी महंगाई हो गई पूरे देश में, पहले गैस चार सो रुपए सिलेंडर होती थी, चौथी पास राजा की आने के बाद 1100 रुपए सिलेंडर हो गई, पहले पेटरół एकतर रुपए होता था, सत-तानुए रुपए हो गया, पहले डीजल सतावज रुपए होता था, 90 रुपए लिटर हो गया, जब पेट्रोल के दाम बढ़ गए डीजल के दाम बढ़ गए तो सारी चीजों के दाम बढ़ गए देश के अंदर हाहा कार मच गया सब चीजों पर इसने और इसके दोस्त ने कब जाये दूद पहले 46 रुपे होता था 66 रुपे लिटर हो गया बच्चों को माएं दूद पिलाने लाएक नीवची घरों के अंदर छोटे छोटे बच्चों के दूद छीन लिये इसने राजा ने सरसों का तेल 90 रुपे लीटर उठा था था दो सो 14 रुपे हो बताओ धीरे धीरे पूरे देश में हाहा कार मिच गया लोग अब राजा के खिलाफ आवाज उठाने लोग उसके खिलाफ बोलने लगे तो राजा ने कह दिया जो मेरे खिलाफ बोलेगा पकड़ के जेल में डाल दिया किसी ने राजा का नाम गलत ले दिया उसको भी जेल में डाल दिया किसी टीवी चैनल वाले ने राजा के खिलाफ लिख दिया उसको भी पकड़ के जेल में डाल दिया ना जजजों को छोड़ा ना पत्रकारों को छोड़ा ना मीडिया को छोड़ा ना वेपारियों को से कहां पहुंच गया उसी देश के अंदर एक छोटा सा राज्य था उस राज्य का एक मुख्य मंत्री था उनके चेहरे पे भी स्माइल आ गई उनके चेहरे पे भी उमीद की किरंच आ गई वो मुख्य मंत्री अपने लोगों का खुब ख्याल रखता था वो मुख्य मंत्री कटर इमानदार था वो मुख्य मंत्री कटर देश भक्त था वो मुख्य मंत्री वो मुख्य मंत्री पढ़ा लिखा था उस मुख्य मंतरी ने अपने लोगों को मेंगाई से छुटकारा दिलाने के लिए बिजली मुफ्त कर दी था भाई साब उसके बाद तो चौथी पास राजा पागल हो गया उसने बुला के जो हड़काया उस मुख्य मंतरी को कि तेरी हम्द कैसे हुई उसे लगा राजा ने तो सारी बिजली कंपनियों पर तपजा कर रखा था उसे लगा अगर ये बिजली मुफ्त करने लग जगया तो बाकी देश में तो मेरा बेड़ागर्क मेरी बिजली कंपनिया लूट जाएंगी ऐसे कैसे चलेगा उसमें उसको का खबरदार तूने बिजली मुफ्त के मुख्यमंतरी नहीं माना दीरे दीरे उस मुख्यमंतरी ने अपने गरीबों के स्कूल ठीक करने चालू कर दिये तो राजा ने उसको बुला कि और हड़काया राजा बोले ये क्या कर रहा है तो स्कूलों के बच्चों को बढ़ाता है तो स्कूल खोल रहा है ये बंद कर ये सब ये नहीं चलेगा इस देश कर रहे हो नहीं वाना मुख्यमंतरी फिर उसमे मुख्यमंतरी ने सब के इलाज मुफ्त कर दिया सब के लिए शानदार महला क्ल और लोगों ने एक किसी मांदार और देश भक्त आदमी को वहां बिठा दिया और उसके बाद देश से महँगाई खतम हुई और देश रात दूनी चौगनी तरक्य करने लगा तो जैसे हम बच्पन में सुना गरते हैं फिर मौरल अफ दा स्टोरी का मतलब भई इस कहानी में क्या प्रेयर ना मिलती है इस कहानी से ये प्रेयर ना मिलती है कि अगर आपके देश में महंगाई है आपके देश में समस्याई है आपके देश में सब कुछ गड़बड चल रहा है तो सबसे पहले जाँच परक के देखो आपका राजा अनपड़ तो नहीं है अगर आपके देश में सब गड़बड चल रहा है बेरोजगारी है बहुत सारी समस्याई है जर आप देखो राजा आपके राजा को कोई दोस्त तो नहीं है अगर है तो सब से पहले अपने राज़ाöं को उखाड़ के फेको नहीं तो आपकी समस्याओं का कोई समधान नी होगा वो पड़ा करते थे अंधिर नगरी चौपट राजा सवासेर बाजी सवाजेर खाजा बहुत बहुत शुक्तिया